Chapter 3 Coordinate Geometry Exercise 3.1 Question first. How will you describe the position of a lamp on your study table to another person? आपकी एक स्टडी टेबल है और स्टडी टेबल के ऊपर एक लैंप रखा है। ये मैंने एक स्टडी टेबल ले लिया, स्टडी टेबल का टॉप ले लिया, ठीक है। स्टडी टेबल का टॉप है। स्टडी टेबल का टॉप कैसा होगा? एक प्लेन सरफेस होगा जिसमें एक एक्स एक्सिस होता है, एक वाई एक्सिस होता है, यानी कि एक लेंथ होती है, एक ब्रेथ होती है, ठीक है। तो अब आपको इस पे इस ये जो टेबल है, टेबल का जो जो टॉप है, इस पर एक लैंप रखा है। मैंने सपोज किया है कि वो लैंप रखा है यहाँ पर और इसको ए पॉइंट, इस पॉइंट को ए नेम दे दिया। अब इस लैंप की पोजीशन को हमें डिस्क्राइब करना है। तो हमने सपोज किया हम यहाँ से देख रहे हैं, ठीक है, हम इस लैंप को यहाँ से देख रहे हैं, यहाँ से देख रहे हैं, तो ये हमारे लिए हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये हमारे लिए वर्टिकल लाइन है, यानी कि जो लेंथ है टेबल की वो हमारी एक्स एक्सिस हो गई, this is our X axis, और जो ब्रेथ है उसको हमने ले लिया, दिस इज वाई एक्सिस, ठीक है। तो अब इस टेबल, इस टेबल की हमें पोजीशन एक्सप्लेन करनी है, तो हम क्या करेंगे, इस टेबल का, सॉरी, इस टे, इस लैम्प की हमें पोजीशन एक्सप्लेन करनी है, तो हम क्या करेंगे, इस, इस लैम्प का हम डिस्टेंस देखेंगे। यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया हमने ऑन द एक्स एक्सिस और एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया हमने ऑन द वाई एक्सिस, ठीक है। इस लैम्प, लैम्प की जो पोजीशन है यहाँ से हमने एक परपेंडिकुलर इसकी लेंथ पर और एक परपेंडिकुलर ब्रेथ पर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब देखेंगे हम कि यहाँ से लैम्प से एक्स एक्सिस का डिस्टेंस कितना है, ठीक है। सपोज कर लिया हमने the distance of lamp from X axis is कितना ले लें, ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो and the distance of lamp from Y axis is, यहां से ज्यादा है ना थोड़ा वाई एक्सिस से, तो वाई एक्सिस से ले लिया हमने थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। जो लेंथ एक्स एक्सिस यानी कि लेंथ से जो डिस्टेंस है वो हमने ले लिया ट्वेंटी सेंटीमीटर का, और जो वाई एक्सिस यानी कि ब्रेथ से जो डिस्टेंस है इस, इस लैंप का वो ले लिया हमने थर्टी सेंटीमीटर का, ठीक है। तो आप याद रखिए जो एक्स एक्सिस से डिस्टेंस होगा वो वैल्यू होगी हमारी वाई की, this is the value of Y, यानी ऑर्डिनेट वाई होगा हमारा ट्वेंटी, और जो डिस्टेंस वाई एक्सिस से होता है वो होती है हमारी वैल्यू एक्स की, यानी एक्स इज थर्टी सेंटीमीटर। तो अगर हम इसकी पोजीशन डिस्क्राइब करेंगे तो हम लिखेंगे यहाँ से जो डिस्टेंस है एक्स एक्सिस, तो एक्स की जो वैल्यू है वो कितनी है, जितना डिस्टेंस इसका कहाँ से है, वाई एक्सिस से, वाई एक्सिस से कितना है थर्टी, तो एक्स की वैल्यू है थर्टी। और जो डिस्टेंस इसका एक्स एक्सिस से, यानी एक्स एक्सिस से कितना है ट्वेंटी, वो वैल्यू है वाई की, यानी ऑर्डिनेट की। तो इस तरह से ये लैम्प ए जो है इसके कोऑर्डिनेट्स हमने फाइंड किए थर्टी ट्वेंटी, यानी एक्स की वैल्यू थर्टी और वाई की वैल्यू ट्वेंटी। सेकेंड क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत लेंथी है लेकिन Solution बहुत सिंपल है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं second question. A city has two main roads which cross each other at the centre of the city. एक सिटी uh, है जिसमें दो मेन रोड्स हैं, ठीक है। These two main roads are along the north south direction. एक है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में एंड ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन। एक जा रही है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में और दूसरी जा रही है ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। All the other street of the city run parallel to these roads. बाकी जितनी भी स्ट्रीट्स हैं वो इन दो रोड्स के पैरेलल बनी हुई हैं। And are two metre two hundred metre apart. और जो गैप है उन स्ट्रीट्स में वो कितना है, टू हंड्रेड मीटर का गैप है, ठीक है। अपार्ट मतलब दूरी है। There are five streets in each direction. Each direction में फाइव स्ट्रीट्स बनी हुई हैं। Using one centimetre is equal to two hundred metre, ये स्केल हमें यूज करना है ग्राफ में। Draw a model of the city on your notebook. इस तरह से हमें इस, इस इंफॉर्मेशन से हमें नोटबुक में ये मॉडल बनाना है। Represent the road street by single line. एक सिंगल लाइन से हमें रोड या स्ट्रीट को रिप्रेजेंट करना है। तो हम यहाँ तक पहले ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो देखिए Solution देखिए, एक रोड है जो है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में, तो ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन हो गई, ठीक है। दूसरी रोड जो है वो है वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन में, तो ये हमारा वेस्ट हो गया, ये ईस्ट हो गया, वेस्ट ईस्ट या ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। एक है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में रोड, एक है ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, ये दो मेन रोड होगी, ठीक है। जहां पर ये दो रोड आपस में क्रॉस कर रही हैं इसको मैंने ओरिजिन ले लिया। अब फाइव रोड्स जो हैं वो नॉर्थ, फाइव स्ट्रीट जो है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन के पैरेलल में, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। इसको मैं नेम भी दे सकती हूँ वन टू थ्री फोर फाइव। और फाइव स्ट्रीट जो है वो ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन की जो रोड है उसके पैरेलल में बन रही है, इसको मैंने नेम दे दिया वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। ये हमारा डायग्राम बन गया। एक नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में है, एक main road east west direction में है। और ये जो वन सेंटीमीटर का गैप है, वन सेंटीमीटर क्या शो कर रहा है, टू हंड्रेड मीटर, ये इसके लिए है, ठीक है। अब पांच रोड, पांच स्ट्रीट जो है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जो रोड है उसके पैरेलल में है, और पांच स्ट्रीट जो ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में जो रोड है उसके पैरेलल में है, ठीक है। ये हमने डायग्राम बना लिया। आगे का क्वेश्चन पढ़ते हैं अब हम।
There are many cross street in your model. A particular cross street is made by two street. तो अब ऐसे और ऐसे क्रॉस स्ट्रीट जो है बन रही है, तो एक क्रॉस स्ट्रीट टू स्ट्रीट से बन रही है। One running in the north south direction, एक जो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ऐसे है, and another in the east west direction, और एक ऐसे है, ठीक है। इस तरह से टू, एक क्रॉस स्ट्रीट बन रही है, ठीक है। Each cross street is refer to in the following manner. अब आगे देखिए, if the second street running in the north south direction and fifth in the east west direction meet at some crossing. यहां तक का देखिए आप, सेकंड स्ट्रीट लेनी है हमें नॉर्थ साउथ डायरेक्शन के पैरेलल में जो है, तो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन है ये वाली, है ना। Second street in the north south and north, second street in the north south direction and fifth in the east west direction. तो सेकंड मैंने ली नॉर्थ साउथ डायरेक्शन के पैरेलल में, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन के पैरेलल में सेकंड स्ट्रीट है ये वाली, ये वाली, ठीक है। और uh, और fifth in the east west, fifth है east west, fifth east west, east west ऐसे जा रही है, इसमें हमें फिफ्थ चाहिए, ऐसे पैरेलल कौन सी है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये वाली। तो ये जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए टू कोमा फाइव, ठीक है, two comma five. Then we will call this cross street two comma five, ठीक है। तो ये जो क्रॉस स्ट्रीट है यहाँ पे जो क्रॉस कर रही है यहाँ पर, इसके इस पॉइंट को हमने नाम दिया, इसके कोऑर्डिनेट हो गए टू कोमा फाइव। आगे बोला यूजिंग दिस कन्वेंशन, इस कन्वेंशन का यूज करते हुए find how many cross streets can be refer to as four comma three. तो आप देखिए अब फोर कोमा थ्री पर कितनी क्रॉस स्ट्रीट्स बन रही हैं, तो फोर कोमा थ्री यानी एक्स पे फोर, वाई की वैल्यू थ्री, एक्स पे फोर देखिए ये, वाई पे थ्री, ये यहाँ से लाइन और यहाँ से रोड गई, तो क्रॉस कहाँ पे करेगी, इस पॉइंट पे। इस पॉइंट का के जो कोऑर्डिनेट्स हो गए वो हो गए फोर कोमा थ्री, और यहाँ से कितनी रोड क्रॉस कर रही है, केवल एक ही है, इस पॉइंट से ओनली वन क्रॉस स्ट्रीट है, ठीक है। और आगे दूसरा बोला है हमें how many cross street can be referred to as three comma four. तो थ्री कोमा फोर, एक्स पे थ्री देखिए ये, और वाई पे फोर ये, तो यहाँ से लाइन गई, यहाँ से लाइन गई, तो कहाँ पे क्रॉस कर रही है ये, इस पॉइंट से कितनी क्रॉसिंग स्ट्रीट बन रही है, ओनली वन। तो इसके कोऑर्डिनेट लिख दो three comma four, three comma four से भी एक ही क्रॉसिंग रोड है और फोर कोमा थ्री से भी एक ही क्रॉसिंग रोड है।